Hello friend, welcome to UPSC Mania. तो आज हम 6 जून का द हिंदू एडिटोरियल एक्सप्लेन करेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के कोटेशन के साथ। इस कोटेशन का इस्तेमाल आप एथिक्स के या फिर कोई भी ऐसा आपका एनवायरनमेंट से, बायोडाइवर्सिटी से, कहीं भी ऐसा एनिमल का प्रोटेक्शन से जुड़ा हुआ आर्टिकल आपका कोई टॉपिक आता है तो वहाँ पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एक कोटेशन लिखा गया था महात्मा गांधी जी द्वारा। इनका कहना है कि the greatness of a nation can be judged by the way its animals are treated. मतलब क्या है इसका कि किसी भी देश की महानता को अगर आपको जज करना है तो वहाँ के एनिमल्स को किस तरह ट्रीट किया जा रहा है वहाँ से आप पता लगा सकते हैं। ठीक है, मतलब क्यों? क्योंकि जो आपके एनिमल होते हैं वो सबसे ज़्यादा हेल्पलेस पर्सन, हेल्पलेस क्रिएचर होते हैं अपने अर्थ पे, उनको टेम किया जा सकता है, समझ रहे हैं आप? तो ये आप उससे चेक कर सकते हैं, ये जो है ऐसा इनका कहना है। तो आइए जो आज का हिंदू एडिटोरियल है उसको हम डिस्कस करते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए आज बहुत कम आर्टिकल आए हैं, तो आ, एक हमारा कल का आर्टिकल रहेगा तो उसको डिस्कस करेंगे और जो आज आर्टिकल उसको हम देखते हैं। पहला आर्टिकल क्या है आपका, फार्मास्यूटिकल से जुड़ा हुआ आर्टिकल है। इनका क्या कहना है इसमें, इनका कहना है कि जिस तरह कोविड नाइन्टीन जो है आया है तो इससे जो हमारा हेल्थ केयर है अपने अराउंड और जो उसमें प्रैक्टिसेस हैं उसमें एक कह सकते हैं कि ओवरहॉलिंग की आवश्यकता है। और उसमें ये एक सुझाव दे रहे हैं कि हेल्थ इम्पैक्ट फंड की कह रहे हैं कि हेल्थ इम्पैक्ट फंड के बनने से एक जो इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म होगा अपने फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ में, उनके डेवलपमेंट में, उनके मार्केटिंग में, ये पूरी उसी की बात करते हैं इस पूरे आर्टिकल में, उसको हम अभी आगे देखेंगे। तो पहले तो हम ये जानते हैं कि जो हमारा फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है मेनली और जो वो पूरी उसकी मार्केट है वो क्या है और उसका वर्थ क्या है और उसका शेयर क्या है पूरे विश्व में, ये हम देखते हैं। तो अभी देखिए करेंटली क्या है, उनका 110 लाख करोड़ का उनका एनुअली जो है ये वर्थ है पूरे कंट्री की हम अगर हम बात करें। और पूरे कंट्री में जो क्या बोलते हैं ये कितना कंट्रीब्यूट करते हैं, जो हमारा ग्रॉस वर्ल्ड प्रोडक्ट है वो 1.7% है। और फिफ्टी फाइव परसेंट इस पूरे स्पेंडिंग का मतलब जो अगर हम बात जो हमने देखा था 110 लाख करोड़, उसमें से 60 लाख करोड़ जो है वो ब्रांड नेम प्रोडक्ट जो मेनली होते हैं, जो आपके बड़े बड़े अच्छे अच्छे आपके फार्मास्यूटिकल्स मेडिसिन होती हैं, उसमें वो आ, वो टिपिकली जो है मतलब जो जो अंडर पेटेंट होते हैं, जिनको जो है पेटेंट राइट मिलता है, उनको आ, ये मेनली मिलता है। ठीक है, जो हमने बात किया 110 लाख करोड़ की। तो देखिए किस तरह अब हम पहले तो जानते हैं कि किस तरह इनको बेनिफिट मिलता है, किस तरह वो इतना अर्न करते हैं। तो देखिए जैसा आ, कोई भी आपका इंडस्ट्री मतलब कोई भी आपका फार्मास्यूटिकल आपका इंडस्ट्री है या फिर कोई कंपनी है, जब वो कोई भी मेडिसिन बनाती है तो वो उससे उसका रिवार्ड भी उनको मिलता है। किस तरह मिलता है, डब्ल्यू टी ओ में एक प्रोविज़न दिया हुआ है, उसमें ये दिया हुआ है कि 20 साल तक जो है उनको एक टेम्प्रेरी पेटेंट है, मतलब एक मोनोपोली होगा उनका, जिससे उनका जो जो प्रोडक्ट सेल करेंगे और तो उससे क्या होगा फिर आ, वो उनका उसमें मोनोपोली रहेगा, मतलब कि और कोई उसको जो है सेल नहीं कर पाएगा।
और वो मेनली क्या होता है, वो जो आपके उनके मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट होता है और जो उनका डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट होता है उससे काफ़ी ज़्यादा होता है जब वो उनका मेनली मिलता है, ठीक है। तो ये मेनली अभी इनका ये है। तो देखिए जो ये बेचते हैं मेनली तो ये उससे ज़्यादा ही होता है, ठीक है। अभी अगर हम अगर हम अगर हम देखते हैं कि जो ये आपका कमर्शियल आपके मीन्स आपके मीन्स फार्मास्यूटिकल इनोवेटर्स या फिर कंपनीज़ हैं, ये पहले क्या करते हैं, जो इनका आपका रिसर्च एंड डेवलपमेंट का कॉस्ट होता है उसको पहले वो कवर करते हैं। उसको अभी करंटली जो है वो आपका चौदह लाख करोड़ पर ईयर जो है एज आ ये एस्टिमेट बताया गया है। तो उसमें कौन कौन सी क्या क्या चीज़ें ऐड करते हैं उसमें ये हम देख लेते हैं। तो उसमें जो आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल है उसको तो ऐड करते ही हैं, जैसे आपका फिर हमने देखा था डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट भी ऐड करते हैं। तो ये सभी चीज़ें उसमें ऐड करके और उससे ज़्यादा दाम पे ही उसको बेचते हैं। तो ये सब जो आपका आर एन डी आपका है, जो आर एन डी इन्वेस्टमेंट करते हैं उससे ज़्यादा वो मेडिसिन को आ, सेल करते हैं। तो उससे बहुत सारे कंसर्न देखने को मिल रहे हैं। क्या क्या कंसर्न है फ्रेंड्स कि देखिए जो आपके आ, ये इनोवेटर्स होते हैं, आर एन डी करते हैं, ये मेनली वहीं वहीं करते हैं इन्वेस्ट जहाँ पे जो आपका डिजीज़ है, ठीक है, वो ज़्यादा मीन्स वो ज़्यादा मतलब जो बहुत ज़्यादा मतलब कि कम्युनिकेबल ना हो, मतलब जो मेनली पुअर पुअर पर्सन को अफेक्ट करती है वहाँ पे वो कम स्पेंड करना पसंद करते हैं। ये ये जो है ट्रेंड देखने को मिला है। अगर अगर हम बात करें कि शेयर में, तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का एक स्टडी में ये पाया गया कि जो है ये आपकी जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ हैं ये मेनली आर एन डी की बात करें तो वो ये जो मेनली जो आपके पुअर पर्सन को ज़्यादा अफेक्ट करती हैं, जैसे जो आपका टीबी हो गया, मलेरिया हो गया, इसमें जो है ज़ीरो पॉइंट थ्री परसेंट ही हम आ, क्या कह सकते हैं कि इनका आ, वो है मीन्स कह सकते हैं कि इन्वेस्टमेंट है, ठीक है। और पूरा इनका जो वर्थ है हमने देखा था वन पॉइंट सेवन परसेंट है, उसमें जो ज़ीरो पॉइंट थ्री परसेंट है वो आपका मेनली इसमें करते हैं। और उसमें जो आपका zero point one two percent है वो आपका मेनली टीबी और मलेरिया पे करते हैं, जो वन पॉइंट सेवन लाख परसेंट को पर one point seven lakh person को पर पर ईयर जो है जिससे उनकी डेथ होती है। तो ये मेनली पहला कंसर्न। दूसरा कंसर्न क्या है कि जो आपके मीन्स जो ये बनाती हैं मेनली और ये इसके प्राइस काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो इसको अफोर्ड भी कौन कर पाते हैं, जो ज़्यादा एफ्लुएंट होते हैं, जो जो ज़्यादा रिच होते हैं और जिनका इंश्योरेंस होता है मेनली। तो इससे क्या होता है, इससे जो गरीब होते हैं वो उसको अफोर्ड नहीं कर पाते हैं मेनली। तो ये इसका दूसरा इशू हुआ। तीसरा इशू क्या हुआ फिर, तीसरा इशू ये हुआ कि देखिए जो ये आ, बनाती हैं कम मीन्स ये आ, आ, वो अपना बनाती हैं मेडिसिन वगैरह, उससे फिर जो ये अलग अलग प्रोडक्ट भी बनाती हैं वो काफ़ी उसके जो मीन्स उनका जो थेरेपेटिक वैल्यू मतलब उनका ठीक करने का जो वैल्यू होता है उससे वो कोरिलेशन उनका प्रॉपर नहीं होता है। मतलब उसमें कहीं ना कहीं मतलब उसकी एफिकेसी भी उतनी होती नहीं, मतलब कि उतना तो उतना ज़्यादा बेनिफिट भी उससे नहीं हो पाता है। तो ये मेनली तीन कंसर्न देखने को मिले हैं। तो इन तीनों कंसर्न को एड्रेस करने के लिए ये बता रहे हैं कि एक हेल्थ इम्पैक्ट फंड बनाने की आवश्यकता है। और ये कैसे बनेगा फ्रेंड्स, ये मतलब कैसा कह रहे हैं कि ये एक आ, कह सकते हैं कि ये ये एक अल्टरनेटिव ट्रैक बता रहे हैं। और ये कैसे बनेगा ये पूरा इसमें बता रहे हैं कि कोई भी मेडिसिन मान लीजिए आती है तो ये इस फंड में रजिस्टर की जाएगी और उसको जो भी उनका कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग होगा, डिस्ट्रीब्यूशन होगा, उससे उस पर या फिर उससे कम पे जो है उनको दिया जाएगा। और 10 साल तक उनको एक जो अवार्ड मतलब उनका जो एनुअल रिटर्न होगा उसको उनके बेसिस पे उनको दिया जाएगा। और ये फंडिंग कैसे होगी? फंडिंग जो है मेनली बता रहे हैं कि मतलब एज अ एक एस्टिमेट बता रहे हैं कि आ, कहते हैं कि 10 से 12 मेडिसिन अगर मान लीजिए उस फंड में रजिस्टर कराती है तो 20 लाख करोड़ पर एनम जो है उसमें एज अ फंडिंग जो है की जाए। तो उससे क्या होगा, उससे हर जो भी आपके प्रोडक्ट होंगे वो 17 से बीस हज़ार करोड़ तक आ, आ, अपना जो है पर एनम सॉरी पर पर आ, पर 10 साल में वो अपना मतलब पहले के 10 साल में वो इतना अर्न कर सकते हैं। और वो डिपेंड करेगा कि कौन सी मेडिसिन कितने उसके वैल्यू है मेनली, ये हम बता रहे हैं मेनली। और इसका फंडिंग कैसे होगा, फंडिंग जो आपकी कोई भी मान लीजिए गवर्नमेंट, मान लीजिए इंडिया की कोई कंपनी है, अगर वो वो मेडिसिन बना रही है तो वहाँ की वहाँ गवर्नमेंट जो है अपने उसमें कंट्रीब्यूट करेगी। वो कैसे करेगी, वो मेनली बता रहे हैं कोई इंटरनेशनल टैक्स लगा के, जैसे मान लीजिए कोई आपका जी आपका green house gas emission tax हो गया, तो इन सब ये सब टैक्सेस लगा के वो उसको जो है अर्न कर सकती है, जो आपका वो गवर्नमेंट उसमें पे करेगी। ये मेनली बता रहे हैं, ये इनका कहना है। और जो आपकी नॉन कंट्रीब्यूटेड का कंपनी होंगी वो क्या करेंगे, वो सिंपली अपने तरीके से उसको बेच सकती हैं। इससे क्या होगा, इससे जो आपके इनोवेटर्स हैं वो उनको क्या होगा, फिर वो ज़्यादा अच्छे से उसमें रजिस्टर हो, हो, हो पाएंगे। ये इनका मेनली जो है कहना है इसमें। तो अब हम जानते हैं कि इसके बेनिफिट क्या होंगे, जो ये बता रहे हैं कि हेल्थ इम्पैक्ट फंड का। तो इसके बेनिफिट क्या होंगे, पहला तो पहला ये बता रहे हैं, आ, पहला ये हम बता रहे हैं कि इससे जो हेल्थ गेन होगा वो पुअर पर्सन को काफ़ी होगा। मतलब इससे क्या होगा, इससे एक उनको उचित दाम भी मिलेगा और इससे क्या होगा, इससे जब उनको दाम मिलेगा तो जो मतलब जो उनका कम कॉस्ट पे वो बेचेंगे तो जो पुअर पर्सन है वो अफोर्डेबल मतलब उनको होगा मेनली। तो ये मेनली इनका पहला बेनिफिट बता रहे हैं। दूसरा बेनिफिट बता रहे हैं कि जो आपका मेनली सेल्स पे ये लोग करते हैं, ठीक है, जो मेनली सेल्स पे ये डिपेंड रहते हैं, तो ये अब अगर इसके आने बाद, इस फंड के इस्टेब्लिश होने के बाद ये जो आपका हेल्थ आउटकम पे मेनली जो है ज़्यादा डिपेंड करेंगे और वो ज़्यादा सस्टेनेबल भी होगा। अगर हम बात करें रिसर्च में, मार्केटिंग सिस्टम में, दोनों कैसे होगा ये हम देखते हैं आगे। तो आगे बता रहे हैं कि देखिए जो आपके जो इसका मतलब हेल्थ गेन वो अचीव करेंगे जो भी आपका ये इससे, तो इससे ये होगा कि वो उसको रियल टाइम बेसिस पे मॉनिटर कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि और जो आपके पेशेंट हैं, ठीक है, जहाँ पे और और ये मतलब कह सकते हैं कि जो मान लीजिए कोई मेडिसिन है वो कौन कितना अफोर्ड कर पा रहा है उसको भी अच्छा अच्छे से मॉनिटर कर कर पाएंगे। मतलब कहने मतलब ये है कि जब एक साथ सब मेडिसिन रहेंगी और एक पूल, मतलब जिस तरह हमने एक बार डिस्कस किया था कि एक आपका जब कोई वैक्सीन बनेगी मान लीजिए तो उसके मीन्स उसकी पूलिंग करके जो है ऐसा किया जाए। तो उसी प्रकार ये भी उसी का एक छोटा सा मतलब उसी के से कुछ जुड़ा हुआ कॉन्सेप्ट है। तो इसमें ये बता रहे हैं कि इससे एक उसकी मॉनिटरिंग अच्छे से हो पाएगी और जो उसका एक कह सकते हैं कि इम्पैक्ट है वो अच्छे से एसेस हो पाएगा। तो ये मेनली बता रहे हैं, मतलब कि मेनली सेल पर डिपेंड ना रहे हैं, बल्कि जो उसका हेल्थ इम्पैक्ट है उस पर भी वो ध्यान दिया जाएगा। तीसरा क्या इशू इनका, तीसरा क्या है इसका बेनिफिट बता रहे हैं, तीसरा बेनिफिट बता रहे हैं कि इसके इसके पार्टिसिपेशन के बाद जो है, जो आपका जैसे हम देखिए अभी को अभी जब कोई भी हेल्थ क्राइसिस आता है तो गवर्नमेंट क्या करती है, जो आपके गवर्नमेंट में जो ये आपके ये मेडिसिन वगैरह हैं उसको जो है एसेंशियल, जैसे आप इंडिया में बात करें तो वो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में डाल देते हैं। तो इससे क्या होता है, इससे जो उनकी मोनोपोली होती है कंपनी की वो जो है वो वो ख़त्म हो जाती है। लेकिन हेल्थ इम्पैक्ट तो ये बता रहे हैं, हेल्थ इम्पैक्ट फंड इसके बनने के बाद जो है उनको जब वो कम दाम में या फिर उसके उचित उतने ही जो उनका कॉस्ट उसी पे ही बेचेंगे, तो उससे क्या होगा, उससे गवर्नमेंट उस पर बैन लगाएगी और उनको एक जो मतलब प्रॉफिट है वो मिलता रहेगा। ये मेनली इनका जैसे हम जानते हैं गवर्नमेंट जो है जब भी कोई ऐसी क्राइसिस आती है तो प्रोडक्ट्स के मेनली प्रोडक्ट्स की अगर हम बात करते हैं अभी आपका जो हेल्थ क्राइसिस है इसके आने के बाद जो मेडिसिन होती है उसके दाम को कम किया जाता है ताकि लोग उसको अवेल कर सकें। तो इसके आने के बाद जो है उनको एक लगातार एक कह सकते हैं कि एक कांस्टेंट उनको बेनिफिट मिलता रहेगा। तो ये मेनली जो है बता रहे हैं। चौथा क्या बता रहे हैं बेनिफिट, चौथा बेनिफिट ये, ये बता रहे हैं कि देखिए इस आ, आ, जो आपके कंपनीज हैं जो मेनली आपके आर एन डी करते हैं मेनली इनोवेटर्स, वो क्या कर, वो उनका वो कोलेबोरेट कर सकते हैं आपके बड़े हेल्थ सिस्टम से, जो आपके इंटरनेशनल एजेंसीज़ हैं और जो एन जी ओज़ हैं, मतलब जो भी आपके बड़ी बड़ी एजेंसीज़ हैं, जैसे अगर बात करें डब्ल्यू एच ओ से या फिर अगर हम बात करें जो आपके हेल्थ सेक्टर में हैं मेनली अलग अलग आपके इंस्टीट्यूशन एन जी ओज़ हो गए जो काम करते हैं, तो उनसे कोलेबोरेट करेंगे तो उनसे कोलेबोरेट कर क्या होगा, आपका एक पब्लिक हेल्थ स्ट्रेटजी बन सकेगी और उनके लिए जो प्रोडक्ट बनाए जा सकते हैं वो अच्छे तरीके से बनाया जा सकता है। तो ये मेनली इसके चार बेनिफिट बता रहे हैं। तो देखिए अभी जो ये आपका करंट पेंडेमिक है इसको अगर टैप करना है और जो आपके इनोवेटर्स हैं उनको सही इंसेंटिव मिल सके और जो बजाय जो एक कह सकते हैं जो सेल्स पे डिपेंड ज़्यादा करते हैं और जो आपके पुअर पीपल हैं जो अफोर्ड नहीं कर पाते मेडिसिन को वो अफोर्ड कर, कर सकें, तो ये एक बेस्ट सोल्यूशन जो है ये एज आ इसको सजेस्ट कर रहे हैं। तो अब हम जो कल का आर्टिकल है जो हमने कल डिस्कस नहीं किया था उसको हम देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो कल का आर्टिकल क्या था फ्रेंड्स? कल का आर्टिकल था एक आपका अल्टरनेटिव प्रोटीन से जुड़ा हुआ आर्टिकल था। इनका क्या कहना है, इसका इनका कहना है कि देखिए जो कोविड नाइन्टीन आपका हुआ है ये कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं क्या ये तो ये फैक्ट ही है कि ये एक एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटी से ही हुआ है। मतलब क्या है कि जो ह्यूमन जो आपका मानव जनित कारणों से ही हुआ है, क्योंकि हम जानते हैं कि जो आपका चाइना में जो बताया गया था कि वुहान से ही हुआ था कि जो वहाँ की वेट मार्केट थी वहाँ से ये इसका ओरिजिन हुआ था। मतलब जो आपके जो, जो कोई एनिमल थी उसी को मतलब खाने से ऐसा हुआ था। तो ये मेनली देखने को मिला था। तो देखिए इससे क्या बता रहे हैं कि इससे जो आपका फूड सिस्टम है वो कहीं ना कहीं जो है ये भी इसका इशू है। मतलब जो हमारा फूड सिस्टम जो हम जिस पे हम डिपेंड कर रहे हैं, जो हमारे न्यूट्रिएंट्स ले रहे हैं उस पर देखिए हम जो एनिमल्स वगैरह जो जैसे अगर आप एग्स खाते हैं या फिर आप जो है जो मेनली जो नॉन नॉन वेजिटेरियन होते हैं वो मेनली जो प्रोटीन्स होते हैं उसी पे उसी के लिए उसको खाया जाता है। तो देखिए ये कहीं ना कहीं जो ये है इसका आवश्यक है, मतलब कि आवश्यकता है, मतलब कि जो हमारे प्रोटीन की डिमांड है उसको डाइवर्स करने की आवश्यकता है। तो देखिए जो अब इसमें फिर नेक्स्ट बात कर रहे हैं कि जो आपका फैक्ट्री फार्मिंग है, फैक्ट्री फार्मिंग क्या होती है फ्रेंड्स, जो आपका लार्ज स्केल पे जो आपका एनिमल का एग्रीकल्चर होता है, जो आपके मीन्स एनिमल होते हैं, जैसे आपका मीट हो गया, एग्स हो गया, डेयरी हो गया, तो इसकी इनको मतलब कल्टीवेट किया जाता है, इनको इनको इनकी फार्मिंग उनको जो है नर्चर किया जाता है, तो उसको कहते हैं फैक्ट्री फार्मिंग। तो इससे क्या बोलते हैं, बता रहे हैं कि ये बहुत सारे हेल्थ क्राइसिस, हेल्थ बड़े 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 हेल्थ स्केल पे जो है एक आ, कह सकते हैं कि बहुत सारी डिजीज़ जो है हुई है, क्योंकि जानते हैं कि जो आपके मोस्ट इन्फेक्टेड डिजीज़ होती हैं वो जूनोटिक डिजीज़ होती हैं। मतलब कौन सी डिजीज़ जो आपके एनिमल्स से जो है ह्यूमन टू ट्रांसफ़र होती हैं, तो ये मेनली बता रहे हैं। इसके अगर बात करते हैं कि आपका इससे काफ़ी और भी प्रॉब्लम होता है, इससे आपके जो हेल्थ जो हेल्थ हेल्थ तो अफेक्ट होता है, जो आपका इन्वायरमेंट क्राइसिस भी काफ़ी होता है, क्योंकि हम जानते हैं कि कार्बन एमिशन का जो ये एनिमल होते हैं, एनिमल रियरिंग हो गया, फिर उनकी जो स्लॉटरिंग होती है उससे काफ़ी कार्बन कार्बन एमिशन होता है। मतलब जितना आपका एक वेहिकुलर पोल्यूशन करता है उससे कहीं ज़्यादा आपका वो भी जो है अफेक्ट करता है, उससे भी कार्बन का मतलब का जो हमारा इन्वायरमेंट है उससे प्रदूषित होता है। तो ये मेनली बता रहे हैं, इसके जो है दो कारण बता रहे हैं मेनली। तो इससे अब देखिए जो हमारे ऐसे अगर हम इसमें बात करें, जो अगर हम बात करते हैं कि जो फूड एंड एग्रीकल्चर आपका एफ ए ओ है, उनका एस्टिमेट बता रहे हैं कि जो आपका दो या जो सबके टॉप टॉप टू या थ्री सबसे ज़्यादा इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम है, ठीक है, उसमें आपका ये जो मीन्स एनिमल प्रोटीन है इसके रीच इनको पाने के लिए ही जो है ऐसा देखने को मिला है। ये मेनली बता रहे हैं जो आपका जैसे जो मेन आपका प्रॉब्लम है हेल्थ का या फिर बात करते हैं इन्वायरमेंट का, तो वो आपका एनिमल को फुलफिल, जो आपका एनिमल्स की जो प्रोटीन डिमांड होती है उसको फुलफिल करने के लिए जो है ऐसा देखने को पाया गया है। तो ये इससे देखिए इससे नुकसान भी होता है भाई, अगर आप एनिमल्स को मार के खाएंगे तो फिर आपका क्या होगा, जो आपका इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन होगा, होगा क्योंकि हम जानते हैं पूरा फूड चेन होता है ना, और फिर एक स्पीसीज लॉस भी होगा, हैबिटेट उनका डिस्ट्रक्शन भी होगा। तो ये सब मेनली इसके बता रहे हैं। और एनिमल्स क्या होते हैं, ये जो आपका किसी भी वायरल का डिजीज़ का आउटब्रेक होता है, जैसे आप स्वाइन फ्लू हो गया, एवियन फ्लू हो गया, तो उसमें भी जो है काफ़ी ये देखने को मिला है।
तो देखिए अब आगे आगे हम बात करते हैं, आगे बात करते हैं कि क्या देखिए इसकी ज़रूरत क्या है। इसमें ज़रूरत यह है कि जो हमारा अल्टरनेटिव प्रोटीन की आवश्यकता है, मतलब कि कोई अल्टरनेटिव हमारे पास ऐसा होना चाहिए। तो देखिए एक जो एक कंसेप्ट है प्लांट बेस्ड मीट वगैरह का कंसेप्ट है, तो ये हर कंट्री जो है शुरू कर दी है। तो जैसा इसमें जो आपका सिंगापुर कनाडा है, दो कंट्री है, उसमें अल्टरनेटिव प्रोटीन जो बना रही है, मतलब प्लांट बेस्ड मीट, उस पर क्या करते हैं, उसमें आपका एनिमल से और प्लांट से के सेल्स को लेके टिश्यू कल्चर में करके फिर उसको ऐसा बनाती है। मतलब उससे क्या होगा, इससे इससे दो इससे इससे दो फायदे होंगे। दो, दो फायदे क्या होंगे फ्रेंड, इससे दो फायदे होंगे कि जो आपका इन्वायरमेंट है वो भी जो आपका अच्छा रहेगा, प्रोडक्ट रहेगा, और एक जो लोगों का टेस्ट है, जैसा जो टेस्ट है उसमें भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। हालाँकि उनका टेस्ट भी, क्योंकि जो प्लांट बेस्ड मीट होता है उसका जो टेस्ट होता है वो सिंपल, मतलब वो सिमिलर टू वही वैसा ही होता है। तो इंडिया को भी करने का आवश्यकता है, जिस तरह यूएसए, ब्राज़ील और चाइना कर रहा है, उसी तरह इंडिया को भी करने की आवश्यकता है। भले ही इंडिया में इसका जो इंडस्ट्री है वो छोटी हो, लेकिन इससे इनकम और एम्प्लॉयमेंट दोनों ही क्या बोलते हैं जनरेट हो सकता है इससे। अंत में इनका ये कहना है कि देखिए जिस तरह ये आपका कोविड नाइन्टीन है, इसको एज अ प्रोटीन जो है इस्तेमाल, sorry as a as a opportunity इस्तेमाल किया जाए। जिस तरह हमने जो है टेलीकॉम टेलीकम्युनिकेशन इंडस्ट्रीज़ मोबाइल में जो है जिस तरह हमने आ, एक इंक्रीज़ किया हुआ है अपने अपने स्ट्रेंथ को, क्योंकि हम जानते हैं पूरे विश्व में जो आपका चीप डेटा प्राइस है वो इंडिया में है और सबसे ज़्यादा फो, फ़ोन यूज़र्स भी इंडिया में है। तो जिस तरह हमने ये उसको इंक्रीज़ किया है, इसको अपॉर्चुनिटी को टैप करके और अपने आप को एक विश्व में इस्टेब्लिश किया, उसी प्रकार इसमें भी हम लोग जो है इस्टेब्लिश कर सकते हैं। जो आपका एक मीन्स ये इंडस्ट्री है जिसकी हमने बात की अल्टरनेटिव प्रोटीन की, उसमें हम अपने आप को इस्टेब्लिश कर सकते हैं। तो ये पूरा आर्टिकल था फ्रेंड्स। तो आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही है। Thank you.